प्रणाम सभी को, मैं नीता यादव, रेकी ग्रेंड मास्टर, दोस्तों आज हम रेकी के बारे में जानेंगे, रेकी क्या है? रेकी जापानी भाषा का एक शब्द है, जिसका अर्थ होता है सर्व व्यापी, जीवन शक्ति. रेका अर्थ होता है सर्व व्यापी या विश्व व्यापी, और की का अर्थ होता है जीवन शक्ति या प्रांट शक्ति. हम सभी इसी जीवन शक्ति को लेकर जन्मे हैं, और इसी शक्ति के द्वारा हम जीवन जी रहे हैं, दुनिया की यह सर्वोच्च शक्ति है. रेकी क्या नहीं है? रेकी का कोई धर्म से या कोई पंथ, वर्ग या तंत्र मंत्र के साथ किसी भी प्रकार का कोई संबंध नहीं है दोस्तों रेकी सीखने से क्या लाब होते हैं? रेकी में हमें हातों के अलावा किसी साधन के आउशक्ता नहीं होने से यह बेहधी सरल और एक प्राकरतिक उपचार चिकित्सा पद्दती है प्रतेक व्यक्ति को व्यक्तिगत तौर पर रेकी का असर होता है रेकी से शक्ति का संतुलन इस्थापित होता है तनाव और भावनाओं के बंधन मुक्त होते हैं रेकी हमेशा मूल या जड़ पर असर करती है जागरती बढ़ती है चेतना का विकास होता है शक्ति में व्रधी होती है दोस्तों रेकी सीखने के बाद व्यक्ति के मन में करुणा और दया के भाव उत्पन्न होते हैं वहा हमेशा एक ग्रैटिट्यूड मोड में होता है जब भी वह किसी को परिशान देखता है उसे हमेशा यह लगता है मैं किसी भी तरह इसे इसकी परिशानी से मुक्त करूँ रेकी को स्पर्ष चिकित्चा के नाम से भी जाना जाता है ऐसे कई द्रिश्टान पौरानिक शास्त्रों में दिये गए हैं जैसे राम के इसपर्ष के द्वारा जीवित हुई अहिल्या क्रश्न के इसपर्ष से अंग विक्रती से मुक्त हुआ शिशुपाल और कंस की कुपजादासी दोस्तो रेकी एक बहुत ही सरल उपचार पद्धती है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कीजिए आप सभी खुश रहें स्वस्त रहें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैशी कृष्णा